आप सभी लोग जानते होंगे कि 1 नवंबर को मध्य प्रदेश का स्थापना दिवस मनाया जाता है, या आप लोग कह सकते हैं कि 1 नवंबर को मध्य प्रदेश दिवस मनाया जाता है। तो आज हम लोग मध्य प्रदेश के बारे में एक ओवरव्यू ले लेंगे, यानी कि मध्य प्रदेश के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। और अगर आपकी भी दिलचस्पी है मध्य प्रदेश को जानने की, तो आपके पास इस क्लास को देखने के बाद पर्याप्त आंकड़े, पर्याप्त जानकारी उपलब्ध हो जाएगी। और अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से क्वेश्चंस पूछे जाते हो, तो आप लोग समझिए कि 5 से 7 क्वेश्चंस इस क्लास से आएंगे ही, क्योंकि आप देखते हैं कि मध्य प्रदेश के जो स्पेशल एग्जाम होते हैं उनमें एमपी स्पेशल यानी कि मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखिए हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप देखेंगे ऊपर से आप लोग देखिए ये लद्दाख से लेकर यहाँ तमिलनाडु तक, यहाँ गुजरात से लेकर आपका अरुणाचल प्रदेश तक फैला हुआ है हमारा भारत के राज्य। और इसमें मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश, और इसीलिए आप लोग इसे हृदय प्रदेश भी कहते हैं। शरीर के किस भाग में हृदय होता है? बीच में आप देखते हैं ना, इसीलिए हृदय प्रदेश भी कह देते हैं। भोपाल इसकी राजधानी है। और यहाँ और अच्छे से आप लोग देख सकते हैं, देखिए आपका मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश हो गया, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, ये सभी पड़ोसी हैं मध्य प्रदेश के। तो अगर हम लोग मध्य प्रदेश की बात करें तो आप देखेंगे कि 1 नवंबर 1956 में मध्य प्रदेश को राज्य बनाया गया था और इसीलिए 1 नवंबर को मध्य प्रदेश डे यानी कि मध्य प्रदेश दिवस मनाते हैं। और आगे चल के आप सभी जानते हैं कि जब 1 नवंबर 1956 को राज्य बनाया गया तो ये जो छत्तीसगढ़ वाला हिस्सा है ना, ये भी मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था। और एक बात आप लोग याद रखिएगा, जब तक छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा था, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य आपका मध्य प्रदेश ही था और दूसरे नंबर पर राजस्थान आता था। लेकिन आगे चलकर 1 नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बन गया था और क्षेत्रफल में मध्य प्रदेश का नंबर दूसरे नंबर पर आता है। अब पहले पर कौन पहुंच गया है? राजस्थान पहुंच गया है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
और मध्य प्रदेश के अन्य नाम ये पूछ लेता है कि आपसे पूछ लेगा कि टाइगर स्टेट किसे किसे कहते हैं, सोया स्टेट किसे कहते हैं। तो मध्य प्रदेश नाम किसने दिया? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मध्य प्रदेश को मध्य प्रदेश नाम दिया। टाइगर यहाँ अधिक होने के कारण टाइगर प्रदेश भी कह देते हैं। सोया की फसल, सोयाबीन अधिक होती है तो सोया प्रदेश कह देते हैं। हृदय प्रदेश भी कहते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ये नाम दिया था। मध्य भारत के नाम से भी जानते हैं, लघु भारत के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं। नदियों का मायका, नदियां भी बहुत देखने को मिलेंगी। सेंट्रल प्रोविंस बरार के नाम से भी जानते हैं, हीरा प्रदेश के नाम से भी जानते हैं, तेंदुपत्ता राज्य के नाम से भी आप लोग मध्य प्रदेश को जानते हैं। पन्ना तो आप सभी जानते हैं कि हीरा के लिए दुनिया भर में प्रसिद्ध है पन्ना जिला। और प्रदेश की अगर हम लोग भौगोलिक स्थिति की बात करें कि मध्य प्रदेश की भौगोलिक स्थिति क्या है, यानी कि map में, यानी कि आप देखिए पृथ्वी पर कहां फैला हुआ है मध्य प्रदेश, तो आप देखेंगे 21 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर 26 डिग्री उनचास मिनट उत्तरी अक्षांश, और आप देखेंगे 74 डिग्री 1 मिनट से 82 डिग्री 48 मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य आपको मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा। यानी कि कहने का मतलब है कि आप देखिए यहां से आप देखिए यहां से लेकर यहां तक और यहां से लेकर आप देखेंगे यहां तक मध्य प्रदेश आपका फैला हुआ है। और देशांतर रेखाएं पड़ी होंगी आप लोगों ने, अक्षांश रेखाएं पड़ी होंगी आप लोगों ने। इस तरह से आप देखते हैं कि देशांतर रेखाएं खींची रहती हैं, इस तरह से अक्षांश रेखाएं रहती हैं, उन्हीं की बात हो रही है। और मध्य प्रदेश की सीमा पांच राज्यों को स्पर्श करती है, उत्तर प्रदेश हो, महाराष्ट्र हो, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात। अगर हम लोग मध्य प्रदेश के जो जिले हैं, उत्तर प्रदेश से कितने जिले मध्य प्रदेश के लगते हैं ये देख लीजिए। पहले आप देखिए कि ये कहाँ है, उत्तर प्रदेश है आपका, और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, आप सभी जानते हैं। और एक बात उत्तर प्रदेश के बारे में याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा राज्यों से सीमा लगती है उत्तर प्रदेश की। देखिए बिहार हो, झारखंड हो, छत्तीसगढ़ हो, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड। और राजनीति की दृष्टि से भी उत्तर प्रदेश काफ़ी महत्वपूर्ण है। कभी टाइम मिलेगा तो उत्तर प्रदेश के बारे में भी हम लोग बात करेंगे। यहाँ विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। अगर प्रधानमंत्रियों की सूची अगर आप लोग उठा के देखें ना, तो अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं, ठीक है। और इससे लगे हुए अगर मध्य प्रदेश के जिलों की सीमा की बात करें, देखिए यहाँ मुरैना, भिंड, इनकी बात हो रही है इस तरह से, तो आप देखेंगे कि आपका मुरैना, भिंड, दतिया, शिवपुरी, अशोकनगर, सागर, टीकमगढ़, निवाड़ी, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, ये सभी जिले मध्य प्रदेश के हैं, एमपी के हैं, लेकिन इनकी सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है। कहाँ से लगती है? उत्तर प्रदेश से लगती है।
देखिए मुरैना हो गया, भिंड हो गया, दतिया हो गया, शिवपुरी हो गया, नीचे अशोकनगर आ जाइए, सागर आ जाइए, टीकमगढ़, निवाड़ी, निवाड़ी नया जिला है मध्य प्रदेश का, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी और सिंगरौली, ये सभी जिले किससे लगते हैं? उत्तर प्रदेश से सीमा लगाते हैं, ठीक है। उसके बाद आप देखिए छत्तीसगढ़ को देख लीजिए, यहाँ बगल में आपको छत्तीसगढ़ देखने को मिल जाएगा, यहाँ भी अच्छे से देख लीजिए, ये छत्तीसगढ़ है। छत्तीसगढ़ से कौन कौन से जिले लगते हैं? तो सिंगरौली है इसमें, सीधी है, शहडोल है, मंडला है, अनूपपुर है, डिंडोरी है और बालाघाट है। अगर आप लोग इसे map में देखना चाहें तो देख सकते हैं। सिंगरौली हो गया, सीधी हो गया, शहडोल हो गया, अनूपपुर हो गया, डिंडोरी, मंडला और बालाघाट, ये सभी किससे लगते हैं? छत्तीसगढ़ से सीमा। उसके बाद महाराष्ट्र से देख लीजिए, महाराष्ट्र भी तो पड़ोसी है मध्य प्रदेश का, तो अलीराजपुर, बड़वानी, खरगोन, खंडवा, बुरहानपुर, बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट। ये क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है, तो ये बात आप लोग याद रखिएगा, अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इस राज्य से कितने जिलों की सीमा लगती है, या चार ऑप्शन दे देगा और पूछ लेगा कि इन राज्य इन जिलों में से किसकी सीमा महाराष्ट्र से लगती है या नहीं लगती है। गुजरात से आप देखेंगे दो राज्यों की दो जिलों की सीमा लगती है गुजरात राज्य से, अलीराजपुर और झाबुआ। राजस्थान से देखें तो मुरैना, श्योपुर, शिवपुरी, गुना, राजगढ़, आगर मालवा, मंदसौर, नीमच, रतलाम, झाबुआ की लगती है। ये map आप लोगों को इसी पीडीएफ में मिल जाएगा, तो यहाँ से आप लोग आसानी से देख सकते हैं सभी जिलों की सीमा, ठीक है। और भोपाल इसकी राजधानी है, बीच में आप देख रहे होंगे, ये भी याद रखिएगा। किसकी? मध्य प्रदेश की बात हो रही है। मध्य प्रदेश से लगा सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल में राजस्थान है, जैसा कि आपको बताया है। राजस्थान के अगर हम लोग क्षेत्रफल देखें ना तो पहले नंबर पर है राजस्थान क्षेत्रफल के मामले में। कितना है इसका क्षेत्रफल? इसका मध्य इसका क्षेत्रफल आप लोगों को देखने को मिलेगा तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका राजस्थान। और क्षेत्रफल में दिखता ही है बड़ा, देखिए सबसे बड़ा है। और जनसंख्या में अगर आपसे पूछे कि सबसे बड़ा राज्य कौन है मध्य प्रदेश से लगने वाला, उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश वैसे भी सबसे ज्यादा जनसंख्या है सभी राज्यों में उत्तर प्रदेश में। करक रेखा मध्य प्रदेश के चौदह जिलों से होकर गुजरती है। कितने? चौदह जिलों से। ये आप देखेंगे उज्जैन, रतलाम, आगर मालवा, राजगढ़, सीहोर, भोपाल, विदिशा, रायसेन। उसके बाद आप देखेंगे सागर, दमोह, जबलपुर, कटनी, उमरिया, शहडोल। पहले शाजापुर जिले से करक रेखा गुजरती थी, लेकिन जब शाजापुर जिले से अलग करके आपका आगर मालवा बन चुका है तो अब आगर मालवा से जाती है, ना कि सागर से। किससे? शाजापुर से। यह आप देख लीजिएगा, रतलाम हो गया, उज्जैन हो गया, उसके बाद आप देखिए कि क्या आगर मालवा हो गया, और उसके बाद राजगढ़, सीहोर, भोपाल, और उसके बाद आप देखिए विदिशा, रायसेन, सागर, दमोह, उसके बाद आप जाइए कटनी, जबलपुर, जबलपुर के बाद आप आ जाइए उमरिया और शहडोल। इस तरह से चौदह जिलों से होकर जाती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और भारत के राज्यों से देखें तो गुजरात से जाती है, राजस्थान से जाती है, मध्य प्रदेश से जाती है, छत्तीसगढ़ से, झारखंड से, पश्चिम बंगाल से, त्रिपुरा और मिजोरम, आठ राज्यों से जाती है कर्क रेखा भारत के। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। भारत की मध्याह्न रेखा बयासी डिग्री पाँच, बयासी दशमलव पाँच डिग्री एकमात्र सिंगरौली जिले से जाती है, जिसे मानक समय रेखा भी आप लोग कह देते हैं। ये कहाँ से जाती है? सिंगरौली से जाती है। यहाँ आप लोग सिंगरौली देखेंगे ना, यहाँ से जाती है। और राज्यों में अगर आप देखें तो देखिए उत्तर प्रदेश से जाती है, मध्य प्रदेश से जाती है, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, पांच राज्यों से होकर जाती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। मध्य प्रदेश का अगर आप लोग विस्तार देखें, पूरब से पश्चिम 870 किलोमीटर में फैला हुआ है, उत्तर से दक्षिण 605 किलोमीटर में फैला हुआ है। कहने का मतलब है यहां से, यहां से यहां तक, और उत्तर से यहां से दक्षिण से उत्तर तक फैलने की बात हो रही है। ठीक है, तो ये आप देखेंगे 870 किलोमीटर पूर्व से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण 605 किलोमीटर। मध्य प्रदेश के क्षेत्रफल की बात करें तो तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर में मध्य प्रदेश फैला हुआ है। भारत का नौ दशमलव अड़तीस परसेंट भाग मध्य प्रदेश के पास है और दूसरे नंबर पर है मध्य प्रदेश। क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जिला मध्य प्रदेश का छिंदवाड़ा देखने को मिलेगा। क्षेत्रफल में सबसे छोटा जिला दतिया देखने को मिलेगा। और देखिए जो ये 2011 की जनगणना के हिसाब से बता रहा हूं, अगर आप देखें कि, कि अभी नए आंकड़े आए हुए जो निवाड़ी नया जिला बना हुआ है, तो क्षेत्रफल में और जनसंख्या में ये सबसे छोटा जिला है। अगर निवाड़ी ऑप्शन दिया रहता है तो निवाड़ी आप लोग लगाएंगे, ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। अगर 2011 की जनगणना के हिसाब से पूछता है तो दतिया लगाएंगे, जब तक कि नई जनगणना के आंकड़े नहीं आ जाते हैं। देखिए आप सभी जानते हैं कि राजकीय प्रतीक होते हैं सभी राज्यों में, तो राजकीय प्रतीक देख लेते हैं। मध्य प्रदेश ने राज्य स्थापना की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर 1 नवंबर 1981 को राज्य पशु, पक्षी, वृक्ष आदि घोषित किए थे। बाद में समय समय पर आप देखेंगे राज्य की खेल, राज्य मछली आदि घोषित किए गए। तो आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश की राजकीय पुष्प क्या है? सफेद लिली है। और सफेद लिली, लिली का वैज्ञानिक नाम लिलियम कैंडिडम है और यह लिली ऐसी कुल का पुष्प है और यह सफेद लिली संपूर्ण मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश की राजकीय फसल क्या है? आम देखने को मिलेगा। और इसका वनस्पतिक नाम क्या है? मांगीफेरा इंडिका, और यह संपूर्ण मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा। और मध्य प्रदेश में नूरजहां, अलीराजपुर जिला और सुंदर राजा ए रीवा जिला की प्रमुख प्रजाति पाई जाती है। और मध्य प्रदेश में आम अनुसंधान केंद्र रीवा जिले के गोविंदगढ़ में आपको देखने को मिलेगा।
ये छोटी छोटी जानकारी है, लेकिन क्वेश्चन इनसे पूछे जाते हैं आपकी परीक्षाओं में। मध्य प्रदेश का अगर आपसे राजकीय राजकीय पशु पूछे तो बारहसिंघा आप लोग देखते हैं। क्या बारहसिंघा? और बारहसिंघा का वनस्पतिक नाम क्या है? रूस वर्ष दुआ उसेली। और यह ब्रेडरी प्रजाति का है। और बारहसिंघा मुख्य रूप से कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में देखने को मिलेगा, मंडला बालाघाट में। इसे राजकीय पशु होने का दर्जा कब मिला था? 1981 में। और 2017 में कान्हा राष्ट्रीय उद्यान ने भूर सिंह दा बारहसिंघा नाम से अपना शुभंकर जारी किया। अगर आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी क्या है? दूधराज। और इसे आप लोग पैराडाइज फ्लाई से केचर या सेचर या शाह बुलबुल के नाम से भी जानते हैं। और इसका वैज्ञानिक नाम टरप सेफोनी पैराडाइज से है और यह मुख्य रूप से पश्चिमी मध्य प्रदेश में पाया जाता है। दूधराज को 1981 में राजकीय पक्षी होने का दर्जा प्राप्त है। और सरदारपुर अभ्यारण्य धार सैलाना अभ्यारण्य रतलाम में आप लोगों को देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम लोग मध्य प्रदेश की राजकीय मछली की बात करें तो महासीर देखने को मिलेगा। और महासीर मछली का वैज्ञानिक नाम टोर प्यूटी टोरा है, जो कि टोर प्रजाति का है और मध्य प्रदेश की नर्मदा नदी में ये देखने को मिलेगा। और महासीर मछली को 2011 में राजकीय मछली होने का दर्जा प्राप्त है। बड़वा में महासीर प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया है। अगर आपसे पूछे कि क्या पूछे, मध्य प्रदेश का राजकीय नाट्य क्या है? माच। और ये मालवा क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगा, मालवी लोक जीवन पर आधारित है। अगर आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश की राजकीय फसल क्या है, सोयाबीन देखने को मिलेगी। सोयाबीन का वनस्पतिक नाम क्या है? ग्लाइसिन मैक्स, और जो कि लेग मिनेसी कुल का है। और इसकी प्रमुख किस्में समृद्धि, प्रसाद, प्रतिकार, अहिल्या, अलंकार है। और सोयाबीन का उत्पादन मुख्य रूप से मालवा क्षेत्र में होता है और मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश के नाम से भी आप लोग जानते हैं। मध्य प्रदेश का राजकीय खेल क्या है? मलखम्ब है। और मलखम्ब को 2013 में मध्य प्रदेश का राजकीय खेल घोषित किया गया था। और यह मुख्य रूप से मालवा क्षेत्र में खेला जाता है और मध्य प्रदेश में मलखम्ब अकादमी उज्जैन में देखने को मिलेगा। और इस खेल में दिए जाने वाले प्रमुख सम्मान प्रभाष जोशी सम्मान और 2020 में मलखम्ब को राष्ट्रीय खेल पुरस्कार में शामिल किया गया, तो ये भी याद रखिएगा। ये मलखम मलखम्ब अकादमी से क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया है, उज्जैन में देखने को मिलेगी। ठीक है। मध्य प्रदेश का राजकीय वृक्ष क्या है? बरगद। और हिंदू धर्म में काफी इसे मानते भी हैं लोग। बरगद का वनस्पतिक नाम क्या है? फाइकस बेनगलेंसिस, जो कि फाइकस प्रजाति का है। बरगद का वृक्ष संपूर्ण मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा और मध्य प्रदेश सरकार द्वारा इसे 1981 में राजकीय वृक्ष का दर्जा मिला था। ठीक है। राजकीय नृत्य क्या है मध्य प्रदेश का? राई। और ये बुंदेलखंड से क्षेत्र से संबंध रखते होंगे तो आप सभी को मालूम होगा। इसमें मृदंग वाद्य यंत्र के साथ किसी भी शुभ अवसर पर किया जाता है। राई नृत्य बुंदेलखंड बघेलखंड दोनों क्षेत्र में होता है। और बुंदेलखंड के राई नृत्य में वाद्य यंत्र मृदंग और बघेलखंड में ढोलक का प्रयोग किया जाता है।
और जब भी शुभ अवसर रहता है तो राई जरूर लोग करवाते हैं। मध्य प्रदेश की राजकीय नदी क्या है? नर्मदा नदी देखने को मिलेगा। क्या है? नर्मदा नदी आपको देखने को मिलेगा। और ये आप देखिए मध्य प्रदेश से निकलती है, ये भी आप लोग याद रखिए अमरकंटक से। और ये आप देखिए खंबात की खाड़ी में जा मिलती है, ठीक है। बारह तेरह सौ बारह किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। मध्य प्रदेश का राजकीय गान क्या है? गान तो आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश का सुख का दाता, सबका साथी, सुख का यह संदेश है, माँ की गोद पिता का आस है, मेरा मध्य प्रदेश है। ये मध्य प्रदेश का राजकीय गान है। और मध्य प्रदेश की गान की घोषणा 26 जुलाई 2011 में की गई थी। इसके रचनाकार कौन थे? महेश श्रीवास्तव। इनकी एक पुस्तक है, इसे भी याद रखिएगा, प्रमाण मध्य प्रदेश। इसके लेखक कौन है? महेश श्रीवास्तव। और संगीतकार आदेश श्रीवास्तव, सुनील झा और गायक शान, ये सभी शांतनु मुखर्जी हैं, ठीक है। आगे चलते हैं मध्य प्रदेश का राजकीय चिन्ह। तो 24 स्तूप आकृति के अंदर एक वृत्त देखने को मिलेगा जिसमें गेहूं और धान की बालियां प्रदर्शित हैं। और चिन्ह में सबसे बाहर 24 स्तूप अंकित है और इसके बाद एक वृत्त है और जो तरक्की और विकास की असीम संभावना का प्रतीक है। और इस वृत्त के अंदर मध्य प्रदेश शासन और सत्यमेव जयते लिखा हुआ है। राज्य की प्रमुख फसलें गेहूं और धान की बालियां भी देखने को मिलेंगी। केंद्रीय वृत्त में अशोक स्तंभ की प्रकृति राज राज्य वृक्ष बरगद को अंकित किया गया है, तो ये भी याद रखिएगा। आगे आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश की मुख्य भाषा क्या है? हिंदी है। हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी नहीं है, ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। मध्य प्रदेश की मुख्य भाषा हिंदी देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ है? मुख्य पीठ की बात हो रही है, ये जबलपुर में देखने को मिलेगा। और जबलपुर को आप लोग न्याय की राजधानी भी कहते हैं मध्य प्रदेश की। इसकी दो खंडपीठ है, एक इंदौर में, एक ग्वालियर में। मध्य प्रदेश की 18 जिले ऐसे हैं जिन्हें अंतर्वर्ती जिले कहते हैं। अंतर्वर्ती जिले कहने का मतलब होता है कि किसी भी राज्य से इनकी सीमा नहीं लगती है। जैसे ग्वालियर हो गया, विदिशा हो गया, उज्जैन हो गया, धार हो गया, इंदौर हो गया, देवास, शाजापुर, सीहोर, भोपाल, रायसेन, होशंगाबाद, हरदा, नरसिंहपुर, दमोह, कटनी, जबलपुर, मंडला, उमरिया। इनकी सीमा किसी भी राज्य से नहीं लगती है। अगर मध्य प्रदेश में देखिए लोकसभा सीटों की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि उनतीस सीटें हैं। लोकसभा सदस्य देखते हैं ना आप लोग, जिनका चुनाव आप देखते हैं कि डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। और अगर आप लोगों को लोकसभा सदस्य का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए और अधिकतर उम्र की सीमा कोई नहीं रखी गई है। और यह राज्यसभा में 11 सीटें देखने को मिलेंगी। राज्यसभा देखिए क्या रहता है, राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं अगर इसका चुनाव किसी को लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की सीमा यहाँ भी नहीं रखी गई है। लेकिन राज्यसभा सदस्यों का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा नहीं होता है। जनता जिन विधायकों को एमएलए को चुनती है वही एमएलए राज्यसभा सदस्यों को चुनते हैं।
और विधानसभा सीटें कितनी है? 230 सीटें हैं मध्य प्रदेश में। कितनी? 230 सीटें। मध्य प्रदेश में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित विधानसभा सीटें कितनी हैं? 35 सीटें देखने को मिलेंगी, या यानी कि अनुसूचित जाति के लोगों को लिए आरक्षित सीटें की गई हैं उन्हीं के लिए। अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित विधानसभा सीटें कितनी है मध्य प्रदेश में? सैंतालीस सीटें हैं। मध्य प्रदेश में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित लोकसभा में कितनी सीटें हैं? चार सीटें हैं। ये देवास है, उज्जैन है, भिंड है और टीकमगढ़। और मध्य प्रदेश में अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित लोकसभा सीटें क्या हैं? छह, शहडोल, मंडला, बैतूल, खरगोन, धार, रतलाम। आप लोग अगर इस इन जिलों से संबंध रखते होंगे तो आपको मालूम होगा कि आपके यहाँ लोकसभा सदस्य अनुसूचित जनजाति का व्यक्ति ही बनता है। ठीक है। मध्य प्रदेश में कुल एस सी एस टी के लिए आरक्षित विधानसभा सीटें टोटल मिलाकर बयासी सीटें हैं आरक्षित। और मध्य प्रदेश में कुल एस सी एस टी के लिए आरक्षित लोकसभा सीटें दस सीटें हैं। कितनी? दस सीटें हैं। और देखिए आरक्षित सीटें करने का मतलब ये होता है कि उन्हें भी एस सी एस टी के लोगों को भी भागीदारी मिल सके, वहाँ ओबीसी और या जनरल के लोग चुनाव ना लड़ पाए, जिससे आप देखिए उन्हें आसानी से जीत मिल सके। मध्य प्रदेश में कुल संभाग दस संभाग आपको देखने को मिलेंगे, बावन जिले देखने को मिलेंगे। मध्य प्रदेश में पुलिस रेंज आईजी ग्यारह देखने को मिलेंगी। मध्य प्रदेश में डीआईजी रेंज ये पंद्रह देखने को मिलेंगे। मध्य प्रदेश में यूनेस्को में तीन विश्व धरोहर स्थल हैं। एक आप देखेंगे उन्नीस सौ छियासी और उन्नीस खजुराहो को उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया था, सांची को उन्नीस सौ नवासी में शामिल किया गया था और भीमबेटका को दो हज़ार तीन में शामिल किया गया था। यूनेस्को के बारे में बता देते हैं, the United Nation Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. इसकी स्थापना आप देखेंगे सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में देखने को मिलेगा। तीन साइट हैं यूनेस्को की मध्य प्रदेश में। यूनेस्को की तीन विश्व धरोहर साइटें हैं। खजुराहो उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया, सांची उन्नीस सौ नवासी, भीमबेटका दो हज़ार तीन। मध्य प्रदेश की विशिष्ट राजधानियां, जैसे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है, मध्य प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी पचमढ़ी को कहते हैं आप लोग, और मध्य प्रदेश की व्यावसायिक राजधानी इंदौर को कहते हैं, मध्य प्रदेश की खेल राजधानी इंदौर को कहते हैं आप लोग, और मध्य प्रदेश की कोयला राजधानी सिंगरौली को कहते हैं, मध्य प्रदेश की संस्कार राजधानी जबलपुर को कहते हैं, मध्य प्रदेश की मैग्नीज राजधानी बालाघाट को कहते हैं, मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी बैडन सिंगरौली को कहते हैं, मध्य प्रदेश की संगीत राजधानी मैहर को कहते हैं, ये सतना में पड़ती है। मध्य प्रदेश की न्यायिक राजधानी जबलपुर को, को कहते हैं आप लोग, किसे? जबलपुर को, ये भी याद रखिएगा। उत्तरी जिला मध्य प्रदेश का कौन सा है? मुरैना। दक्षिणी जिला बुरहानपुर, पूर्वी जिला सिंगरौली, पश्चिमी जिला अलीराजपुर, मध्य जिला सागर देखने को मिलेगा। एक बार आप लोग map में भी देख सकते हैं। देखिए उत्तर में मुरैना, दक्षिण में बुरहानपुर, पूर्व में आप देखेंगे सिंगरौली और पश्चिम में अलीराजपुर, और बीच में आप देखेंगे ये सागर आपको देखने को मिलेगा।
आगे है मध्य प्रदेश में प्रमुख केंद्र बिंदु। पृथ्वी का केंद्र बिंदु आपको मंगलनाथ उज्जैन में देखने को मिलेगा। और उज्जैन में आप देखते हैं कि कुंभ का मेला भी लगता है, क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है, महाकालेश्वर मंदिर भी है। अखंड भारत का केंद्र बिंदु बरसालू बैतूल में देखने को मिलेगा। विभक्त भारत का केंद्र बिंदु करौंदी कटनी में देखने को मिलेगा। वर्तमान भारत का केंद्र बिंदु विदिशा में देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश का केंद्र बिंदु सागर में देखने को मिलेगा ये, ठीक है। तीन भौगो भौतिक प्रदेश में भी बांटा गया है मध्य प्रदेश को। एक तो मध्य उच्च प्रदेश, सतपुड़ा मैकल श्रेणी और बघेलखंड पठार। इनके बारे में आप लोग विस्तार से हम लोग पढ़ते रहे हैं और इन्हें जब आप देखिए, अगर आप लोग MPPSC की तैयारी कर रहे हैं तो बड़े विस्तार से पढ़ते होंगे। मध्य प्रदेश का अगर आप लोग सर्वोच्च स्थल देखें तो ये धूपगढ़ है, ऊंचाई पर बात हो रही है। ये 1350 मीटर है महादेव श्रेणी में सतपुड़ा पर्वत पर, ठीक है। निम्नतम नीचे वाला स्थल सबसे नीचे नर्मदा भ्रंश घाटी देखने को मिलेगा। प्राचीनतम पर्वतमाला, सबसे प्राचीन पर्वतमाला मध्य प्रदेश में कौन सी है? विंध्याचल। सबसे नई पर्वतमाला सतपुड़ा आप देखने को मिलेगा। सतपुड़ा अभी नया है, बच्चा है, ठीक है। और सूर्योदय सूर्यास्त सबसे पहले कहाँ होता है? सिंगरौली में। सबसे पहले सूर्योदय होता है और सबसे पहले सूर्यास्त हो जाता है सिंगरौली में। सबसे पहले सूर्योदय और सूर्यास्त सबसे बाद में कहाँ होता है? सूर्योदय और सूर्यास्त सबसे बाद में क्या होता है? अलीराजपुर। अब आप देख लीजिएगा, सबसे पहले सिंगरौली में होगा और सबसे बाद में अलीराजपुर में। और जनसंख्या मध्य प्रदेश की तो 2011 की जनगणना के हिसाब से बताते हैं, क्योंकि अभी 2021 की जनगणना के आंकड़े नहीं आए हैं, कोरोना महामारी ने सब चौपट कर दिया था। तो यहाँ की जनसंख्या सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ देखने को मिलेगी। भारत की जनसंख्या का पाँच दशमलव निन्यानवे परसेंट मध्य प्रदेश में निवास करता है। और साक्षरता की बात करें तो उनहत्तर दशमलव तीन परसेंट पढ़े लिखे लोग हैं। पुरुष साक्षरता अठहत्तर दशमलव सात परसेंट है, महिला साक्षरता उनसठ दशमलव दो परसेंट है, यानी कि महिला महिलाओं और पुरुषों में अलग भेदभाव दिख रहा होगा। जनसंख्या घनत्व की बात करें तो 236 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में मध्य प्रदेश में निवास करते हैं, 236। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला इंदौर है, सबसे कम जनसंख्या वाला जिला हरदा है। देखिए 2011 की जनगणना के हिसाब से अगर आप देखिए नया जिला बन गया है निवाड़ी, ये सबसे छोटा जिला है जनसंख्या में। लिंगानुपात 931 है मध्य प्रदेश का, कितना? 931 है। सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला बालाघाट है, 1021। यानी कि कहने का मतलब, लिंगानुपात का कहने का मतलब होता है कि 1000 पुरुषों पर कितनी महिलाएं हैं, ठीक है। अगर टोटल मध्य प्रदेश में देखें औसत तो 1000 पुरुषों पर 931 महिलाएं हैं। और अगर हम लोग सबसे ज़्यादा देखें तो बालाघाट में 1000 पुरुषों पर दस सौ, एक हज़ार इक्कीस महिलाएं देखने को मिलेंगी। सबसे कम लिंगानुपात भिंड का देखने को मिलेगा, आठ सौ सैंतीस महिलाएं हैं 1000 पुरुषों पर।
सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला जबलपुर देखने को मिलेगा, इक्यासी दशमलव जीरो सात परसेंट पढ़े लिखे हैं यहाँ। सबसे कम साक्षरता वाला जिला अलीराजपुर देखने को मिलेगा, बुरी स्थिति में है छत्तीस छत्तीस दशमलव दस परसेंट। और प्रदेश में अनुसूचित जनजाति की संख्या में प्रथम स्थान पर है मध्य प्रदेश, इक्कीस दशमलव दस परसेंट जनसंख्या निवास करती है यहाँ अनुसूचित जनजाति की टोटल में से। सर्वाधिक जनसं जनघनत्व वाला जिला भोपाल देखने को मिलेगा, सबसे कम जनघनत्व वाला जिला डिंडोरी देखने को मिलेगी। सबसे घनी आबादी भोपाल में निवास करती है और सबसे कम डिंडोरी में। अब बात आती है मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल डॉक्टर वी पट्टाभी सीतारामैया थे। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल थे। मध्य प्रदेश के प्रथम अध्यक्ष विधानसभा अध्यक्ष पंडित कुंजीलाल दुबे थे। मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा उपाध्यक्ष विष्णु विनायक सरवटे थे। मध्य प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल सुश्री सरला गेवाल थी। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुश्री उमा भारती साहब थी। उमा भारती आप जानते होंगे। प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री आदिवासी मुख्यमंत्री राजा नरेश चंद्र थे। प्रथम न्यायाधीश मोहम्मद हिदायतुल्ला थे। प्रथम महिला न्यायाधीश श्रीमती सरोजनी सक्सेना थी। प्रथम मुख्य सचिव, ये सभी मध्य प्रदेश की बात हो रही है, एच एस कामत थे। प्रथम महिला मुख्य सचिव श्रीमती निर्मला बुच थी। प्रथम राज्य निर्वाचन आयुक्त एन वी लोहानी थे। प्रथम राज्य सूचना आयुक्त टी एन श्रीवास्तव थे। कौन? T N Srivastava. और प्रथम पुलिस महानिदेशक डीजीपी बीपी दुबे थे। प्रथम पुलिस महानिरीक्षक बीजी घाटे थे। प्रथम भारतीय पुलिस सेवा महिला अधिकारी मध्य प्रदेश में आशा गोपालन। प्रथम लोकायुक्त पीबी दीक्षित थे मध्य प्रदेश में। प्रथम राज्य योजना मंडल के अध्यक्ष श्री प्रकाश चंद्र सेठी थे, मध्य प्रदेश की बात हो रही है। प्रथम लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष डीवी रेड्डी थे। प्रथम प्रतिपक्ष नेता विष्णुनाथ तमस्कर थे। प्रथम महिला विपक्ष नेता जमुना देवी थी। प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री वीरेंद्र कुमार सकलेचा थे। और प्रथम महिला आदिवासी आदिवासी महिला राज्यपाल उर्मिला सिंह, ये मध्य प्रदेश की थी, हिमाचल प्रदेश। सर्वाधिक समय तक राज्यपाल पद पर रहने वाले व्यक्ति, सबसे ज्यादा लंबा कार्यकाल किसका रहा है? श्री हरि विनायक पाटस्कर का। मध्य प्रदेश जिला पुनर्गठन आयोग के प्रथम अध्यक्ष बी आर दवे थे। कौन? B R Dave. Madhya Pradesh के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता श्री कैलाश सत्यार्थी बचपन बचाओ आंदोलन से जुड़े रहे हैं। प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कान्हा किसली। प्रथम विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह गौर। प्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर को मिला था। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इंदौर। प्रथम विशेष आर्थिक क्षेत्र धार पीथमपुर पीथमपुर। प्रथम जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान डिंडोरी।
और प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व पचमढ़ी, प्रथम टाइगर प्रोजेक्ट कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, प्रथम आकाशवाणी केंद्र इंदौर, रेलवे जंक्शन इटारसी सबसे लंबा भी है। प्रथम समाचार पत्र ग्वालियर अखबार, प्रथम खेल विद्यालय सीहोर में, प्रथम परमाणु बिजली घर मंडला में, प्रदेश की पहलिया ई पंचायत सोनारखेड़ी धार में, प्रथम सौर ऊर्जा ग्राम कस्तूरबा ग्राम इंदौर में, प्रथम ग्राम न्यायालय बेरसिया ये आप देखें भोपाल में, प्रथम पर्यटन नगर मध्य प्रदेश में शिवपुरी, प्रथम आपदा प्रबंधन संस्थान भोपाल में, प्रथम रत्न परिष्कृत केंद्र जबलपुर में, प्रथम हाईवे एक्सप्रेस मार्ग इंदौर भोपाल, प्रदेश का एकमात्र गांजा उत्पादक जिला खंडवा, प्रदेश का एकमात्र अफीम उत्पादक जिला मंदसौर, मध्य प्रदेश का पहला IT park Bhopal में देखने को मिलेगा। कहाँ? भोपाल में। एकमात्र घड़ी बनाने वाला कारखाना बैतूल में, एकमात्र हिल स्टेशन पचमढ़ी में, प्रदेश का रेप्टाइल पार्क पन्ना में, प्रदेश का पहला मोबाइल थाना देवास में, प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल रीवा में, प्रदेश का प्रथम चलित एटीएम सेवा इंदौर में, राज्य का पहला नगर निगम जबलपुर में, राज्य की सर्वप्रथम नगर पालिका दतिया, राज्य की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़, राज्य का एकमात्र उद्यानिकी महाविद्यालय मंदसौर, राज्य का पहला जैव आरक्षित मंडल पचमढ़ी, मध्य प्रदेश की फिल्म सिटी बगरौदा, भोपाल संवैधानिक आधार पर पंचायती राज व्यवस्था लागू करने वाला प्रथम राज्य मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश का उत्पादक जिला मध्य प्रदेश का पहला जैविक खाद संयंत्र भोपाल में, मध्य प्रदेश का प्रथम गैस आधारित विद्युत गृह भांडे दतिया, राज्य का एकमात्र सैनिक अड्डा महाराजपुर ग्वालियर देखने को मिलेगा। और रेलवे भर्ती बोर्ड का मुख्यालय भोपाल में, राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग ए एन एच थ्री आगरा से मुंबई। नोट प्रेस आपको देवास में देखने को मिलेगा। न्यूज मिल प्रिंट मिल ये नेपानगर बुरहानपुर में देखने को मिलेगा आपको। ये न्यूज पेंट मिल मिल देख ली Nepanagar Burhanpur. Security paper mill Hoshangabad याद रखिए। बी एच ई एल ये भोपाल में सर्वाधिक वन सागौन की मध्य प्रदेश में देखने को मिलेंगे। प्रथम महिला सम्मान और संरक्षण केंद्र गोरबी ये भोपाल में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा पचमढ़ी में होती है एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर, सबसे कम भिंड में होती है पचपन centimetre. Indian Institute of Information Technology Design 2005 में मैन्युफैक्चरिंग ये जबलपुर में हुई। Indian Institute of Information Technology and Management ये ग्वालियर में देखने को मिलेगा। Indian Institute of Management Indore में। Indian Institute of Institute of Science Education and Research Bhopal में। मध्य प्रदेश का पहला किसान विद्यालय जबलपुर में। कहाँ? जबलपुर में। प्रदेश का एकमात्र महिला जेल होशंगाबाद में। प्रदेश का एकमात्र किशोर बंदी गृह नरसिंहपुर में। प्रदेश का पहला ड्राइविंग स्कूल इंदौर में। प्रदेश का पहला अंगूर अनुसंधान केंद्र रतलाम में। प्रदेश की प्रथम डीएनए प्रयोगशाला सागर में। ऋतु संबंधी आंकड़े बताने वाली एकमात्र वेधशाला इंदौर में। मध्य प्रदेश का एकमात्र हॉकी छात्रावास नरसिंहपुर में देखने को मिलेगा।
और मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग गठन करने वाला पहला राज्य है मध्य प्रदेश भारत में। राज्य का प्रथम यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय बुरहानपुर में, प्रदेश का पहला शिल्पग्राम छतरपुर में और देश में पहला अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र खमरिया जब जबलपुर में देखने को मिलेगा। तो जब भी किसी राज्य की बात होती तो ये सभी इस तरह की जानकारी अपने पास रख लिया करिएगा। और मुझे लगता है कि आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी भी नहीं कर रहे हैं तब भी हर राज्य के बारे में आप लोगों को मालूम होना चाहिए। यही नागरिक एक जागरूक नागरिक की क्या रहती है, दिलचस्पी रखती है और पहचान भी रहती है उसकी। ठीक है, कुछ मेरे लिए सुझाव हो, सलाह हो तो आप लोग ज़रूर नीचे दे सकते हैं।